हेलो स्टूडेंट्स, कैसे आप? I hope आप घर पे अच्छे से होंगे। तो बच्चे हमारा set चैप्टर चल रहा है, तो मिसलेनियस एक्सरसाइज के first 5 questions we have done in the last lecture. तो आज हम next question number 6 to question number 10 यानी नेक्स्ट 5 questions आज हम करेंगे, ठीक है। तो देखिए, जैसे क्वेश्चन नंबर 6 में हमें प्रूव करना है A set equal to B set, ये हमें प्रूव करना है और हमें एक तरह से गिवन है कि power set of A equal to power set of B। Simple सी बात है, अगर दो sets आपके पास ए और बी, अगर उनके power set इक्वल हुए हैं तो वो sets भी इक्वल होते हैं, it is obvious, but हमें प्रूव करके यहाँ पे दिखाना पड़ेगा। It's a very simple. तो यहाँ पर आपको इस तरह से लिखना है कि यार कोई एलिमेंट है वो ए में ले लो। जैसे आपने लॉज नहीं पढ़े या डिस्ट्रीब्यूटिव, de Morgan's, absorption, वो प्रूफ किया ना, तो उसमें क्या मैंने सिखाया कि दो sets को जब आप इक्वल दिखाना चाहते हो तो भैया लेफ्ट वाला जो set है उसको राइट वाले का सबसेट बता दो, राइट वाले को लेफ्ट वाले का सबसेट बता दो। यानी दो sets को इक्वल दिखाने का क्या रास्ता है, एक दूसरे का उनको सबसेट बताना है। तो बस यहाँ सबसेट आपको बता देना है तो ये प्रूव हो जाएगा। तो उसके लिए आपको एलिमेंट तो लेट करना ही पड़ेगा। तो मैंने एक एलिमेंट ले लिया x जो कि ए set में है, यानी लेफ्ट साइड में कोई एलिमेंट ले लिया। अब मैं यहाँ थोड़ी सी कैलकुलेशन करूंगा तो यहाँ पे वो set एलिमेंट जो है बी में चला जाएगा। लेकिन यहाँ पर एक चीज़ है कि यहाँ पर power set ये जो हमें गिवन है ना, इसकी हेल्प लेनी पड़ेगी, तभी ये x जाएगा बी में। अब इसकी हेल्प किस तरह से लेनी है, तो power set की बात हो रही है तो power set में क्या है, सबसेट्स होते हैं। power set में क्या होते हैं, सबसेट्स। तो यहाँ पर मुझे सबसेट को थोड़ा इंट्रोड्यूस करना पड़ेगा। तो इसलिए यहाँ पर आपको एक चीज़ यहाँ दिखानी पड़ेगी, उसको बताना पड़ेगा कि x अगर कोई एलिमेंट A में है, it means there exist at least one subset of A। ठीक है, कह रहे हैं कि अगर x के पास कोई एलिमेंट है तो कम से कम वहां पर एक सबसेट तो होगा ही, दो भी हो सकते हैं, तीन चार बहुत सारे हो सकते हैं, लेकिन कम से कम एक सबसेट तो A का होगा ही। तो अगर होगा तो let that subset of A be x। तो हम मान लेते हैं कि A का जो सबसेट होगा वो x है, कैपिटल X। तो इस स्टेप के बाद आप ऐसा लिख सकते हैं कि this capital X is subset of A, यानी ये चीज़ जो आपने एक्सप्लेन की है उसी को मैंने यहाँ पे लिख दिया है। तो इतना अगर आपको समझ आ जाता है तो उसके बाद इसका जो नेक्स्ट जो भी स्टेप्स है वो बहुत सिंपल है, बहुत ज़्यादा सिंपल है, ठीक है। X को एलिमेंट A में है तो इसका मतलब जो कैपिटल X है वो A का सबसेट होगा, यानी वहाँ कोई एक ऐसा set होगा जो A का सबसेट तो जरूर होगा। तो ऐसा हमने लिख लिया। अब ये जो X है वो A का सबसेट है, A का सबसेट है, तो power set का X क्या होगा, ये वाला X power set का क्या होगा, एलिमेंट बन जाएगा ना, क्योंकि power set के अंदर ही तो बैठ जाएगा ये कैपिटल X। तो आप ऐसा लिख सकते हैं, sir this X is what belongs to power set of A।
राइट, इसमें कोई कंफ्यूजन नहीं। तो अगर x power set of A को बिलोंग कर रहा है तो क्या वो power set ऑफ बी को बिलोंग करेगा? सर ये कैसे लिख लिया? अरे भाई यही तो गिवन था हमें, power set of A is equal to power set of B, यही तो गिवन था हमें। तो हमने यहाँ पर इस गिवन पार्ट की हेल्प ले ली। अब इसको धीरे धीरे x को हमने b में ले आना, देखो बड़ा ही सिंपल है। फिर यहाँ पर बात हो रही है this capital X is what, it belongs to power set of B, यानी B के power set में बैठा हुआ है, यानी ये एज ए सबसेट है B का, तो बस उसी चीज को दिखा देना है। तो X is subset of B set, ठीक है। X अगर B का सबसेट है तो X कहां से आया था, स्मॉल x जो था उसी के एलिमेंट का ये सबसेट बना हुआ है। तो मैं ऐसा लिख सकता हूं नहीं अभी, X belongs to B, I can write. बस यही समझना आपको, बहुत सिंपल है जी। पहले जो दो स्टेप है ना, पहले दो स्टेप इनको अच्छे से समझना है, बाकी ये तो काफी सिंपल है, ये अपने आप समझ आ जाएगा, ठीक है। तो ये इसका हाफ पार्ट हो गया। नेक्स्ट जो हाफ है वो कैसे करना है, इसमें आप y लो और उसको दिखा दो, तो मैं करके दिखा देता हूँ आपको यहाँ पर। अच्छा, इससे कंक्लूड क्या किया आपने, कंक्लूड क्या किया कि x जो है वो a को बिलोंग कर रहा है, वही x b में चला गया। तो यहाँ से आपको कंक्लूड कर लिया कि सर जो a है वो b का सबसेट है, तो इसी तरह से b को a का सबसेट दिखा दो। तो आप ऐसा करें ना, कोई एलिमेंट ले लो y, let y belongs to where, B, then there exist, यही स्टेटमेंट लिखनी, then there exist at least one subset of B, one subset of B, तो वो सबसेट हम ले लेंगे कैपिटल Y। तो अभी आप डायरेक्ट लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। तो Y belongs to what, Y is a subset of B, ठीक है। Y अगर B का सबसेट है तो Y should belongs to power set of B, right. अगर Y belong कर रहा है power set ऑफ B को, तो इस Y को मैं लिख सकता हूं it belongs to power set of A। Sir वो कैसे, वही power set ऑफ A और power set of B equal है, तो power set ऑफ B की जगह power set ऑफ A लिख लिया। तो अगर ये y power set of A को बिलोंग कर रहा है तो इसका मतलब जो y है वो सबसेट हुआ किसका, A का। अगर y A का सबसेट हुआ तो जहां से ये सबसेट बना था, जिन एलिमेंट का ये सबसेट बना था वो एलिमेंट तो A के पास होंगे, that's all. तो जो एलिमेंट आपने राइट साइड में लिया B में, वही एलिमेंट आपने कहाँ दिखा दिया, लेफ्ट साइड में। तो यहां से आप कंक्लूड कर सकते हैं कि sir B is also subset of A, number 2। तो from 1 and 2 you can write A equal to B। इसके बाद आप लिख लेना, बहुत सिंपल है। I hope this question is clear, very simple. Next is question number 7। ये भी बहुत सिंपल क्वेश्चन है यार, बहुत सिंपल है। बेसिकली हमें पूछा गया है कि यार ये जो स्टेटमेंट है ये ट्रू है कि फॉल्स, बस ये बताना, ठीक है। स्टेटमेंट क्या है कि power set of A, power set of B, यानी ए और बी दो sets हैं, उन दोनों के power set फाइंड कर लिए हमने अलग अलग, ठीक है, और उनका union कर रहे हैं।
कह रहा है क्या ये A union B का जो power set होगा उसके इक्वल बैठेगा? कभी भी नहीं बैठेगा, दोनों इक्वल कभी भी नहीं आएंगे। अब दूसरी भाषा में अगर मैं आपको समझाऊं कि यहां पर लेफ्ट हैंड साइड को राइट का इक्वल दिखाना है, है तो ये sets ही है, power set है तो है तो sets ही है, यानी आपको दिखाना है यार ये लेफ्ट हैंड साइड है ये सबसेट है राइट हैंड साइड का, वो जो राइट हैंड साइड है ये सबसेट है लेफ्ट साइड का। इस पार्ट में लेफ्ट हैंड साइड को आप राइट हैंड साइड का सबसेट तो दिखा पाओगे, लेकिन जो राइट हैंड साइड है वो लेफ्ट साइड का सबसेट कभी भी नहीं बनती है, क्योंकि यहां पर किसका power set बनाना है, union का। तो जब आप ए और बी का union करोगे ना तो उसमें थोड़े ज्यादा एलिमेंट हो जाएंगे, उसके ज्यादा सबसेट बन जाएंगे, इस पार्ट के सबसेट कम होंगे। अब ये एग्जाम्पल से मैं आपको जस्टिफाई करके दिखाता हूं। देखो आप कोई भी set ले लो, कोई भी set ले लो आप, ठीक है, आप ले लो मानो 2 7 ले लिया ए में, वैसे छोटा लो, मैंने 2 ले लिया, आप एक ही एलिमेंट ले सकते हो, उससे भी चल जाता है। फिर मैंने बी ले लिया, जहां तो डिसजॉइंट ले लो, टोटली डिसजॉइंट ले लो कि 2 7 लिया उसमें कुछ 9 10 रख लो, या फिर कोई एक एलिमेंट, कम से कम एक एलिमेंट कॉमन कर दो। उससे क्या होगा, आपको एग्जाम्पल बनाने में आसानी होगी। union के जब आप सबसेट्स बनाओगे तो थोड़े कम बनेंगे, क्योंकि अगर मैं डिसजॉइंट्स ले लूंगा तो union में ज़्यादा एलिमेंट आएंगे, वो ज़्यादा सबसेट्स आपको बनाने पड़ेंगे एग्जाम्पल को फ्रेम करने के लिए। तो ये ऐसे बता रहा हूँ, जहाँ तो सिंगल सिंगल एलिमेंट ले लो दोनों में, या फिर डबल डबल रख लो, ज़्यादा मत लेना, सिंगल सिंगल बेटर ऑप्शन है, बट मैं आपको समझाने के लिए यहाँ दो दो ले रहा हूँ, आप सिंगल सिंगल भी ले सकते हो। तो मैंने एक एलिमेंट कॉमन रख लिया, ए set आ गया, बी set आ गया, तो इनका union भी मैं निकाल देता हूँ, 2 7 8। अब देखो जैसे मैंने एग्जाम्पल set की वैसे ही ये समझ आ जाता है कि क्या हो रहा है। अब मैं बोलो ए union बी का जब मैं power set बनाऊंगा तो उस power set के अंदर होते हैं सबसेट्स, तो ए union बी के पास है 3 एलिमेंट, तो इसके कितने सबसेट्स बनेंगे, 2 ⁻³ that is 8 subset बनेंगे। यानी राइट हैंड साइड को जब मैं इवेल्युएट करूंगा विद रिस्पेक्ट टू this, तो मेरे पास 8 एलिमेंट्स बैठे होंगे यहां राइट हैंड साइड में इस power set के पास। लेकिन जब मैं ए के सबसेट्स बनाऊंगा, बी के सबसेट्स बनाऊंगा, फिर उनका union करूंगा, तो उसके पास 8 सबसेट्स नहीं आएंगे, कम से कम एक सबसेट कम होगा, कम से कम एक, ज्यादा भी हो सकते हैं, वो डिपेंड करता है इनमें कितने एलिमेंट कॉमन आ रहे हैं। करके दिखाता हूं, देखो आप, power set of A, null set, single element, single element, फिर 2 7। तो power set के पास क्या होता है, सबसेट्स होते हैं, तो ए के सबसेट मैंने रख दिए एक बड़े set के अंदर, this is power set of A. अब इसी तरह से मैं power set ऑफ बी बना रहा हूं, तो नल set तो आना ही आना है, उसके बाद सिंगल सिंगल, फिर खुद ही आ जाएगा। That's all. बना दिए दोनों के power set. अब लेफ्ट साइड को इवेल्युएट करने के लिए मैं बोल रहा हूँ power set of A power set of B, ये करो, ये लेफ्ट साइड है, यानी इन दोनों sets का union निकालो, इसका और इसका union निकालो। union निकालोगे नल set एक बार लिखा जाएगा, 7 वाला भी एक बार लिखा जाएगा, फिर 2 लिखा जाएगा, फिर 8 लिख लो और फिर 2 7 लिख लो और फिर आपके पास 7 8 आ गया। अब बताओ इसके अंदर कितने सबसेट्स बिठा दिए, 1 2 3 4 5 6, 6 सबसेट इसके अंदर बिठा दिए, क्योंकि 2 इसमें कॉमन थे, नल set था और एक 7 वाला था, तो 2 कम रहेंगे, तो टोटल हो गए इसमें 6 सबसेट्स। ठीक है, लेकिन जब आप union का power set बनाओगे, देखो ना union के अंदर एलिमेंट्स कितने, 3 है, तो जब इसके सबसेट्स बनाओगे तो कितने बनेंगे, 8 नहीं बनेंगे, तो कैसे बराबर आएगा, कभी बराबर नहीं आएगा। मैंने एग्जाम्पल थोड़ी बड़ी ली, आप छोटी एग्जाम्पल लेना, ए set के अंदर 2 रख लेना सिर्फ, बी के अंदर सिर्फ 3 रख लेना, फिर करके देखना कभी बराबर नहीं आएंगे। तो हम अब ऐसा करेंगे, power set of A union B करके आपको दिखा देता हूँ। तो ए union बी के पास कौन है, 2 7 8, तो इसके मैं 8 सबसेट्स यहाँ पर लिखने वाला हूँ। एक नल set आ जाएगा, एक 2 आ जाएगा, एक 7 आ जाएगा, एक 8 आ जाएगा, एक 2 7 आ जाएगा, एक 2 8 आ जाएगा, फिर एक 7 8 आ जाएगा और एक ये खुद आ जाएगा 2 7 8। अब बताओ ये जो राइट हैंड साइड है power set of A union B, क्या ये इसका सबसेट बन पाएगा? नेवर, क्योंकि इसके सभी एलिमेंट इसमें कैसे प्रेजेंट होंगे, वैसे ही ज़्यादा है। तो here you can write कि power set of A union power set of B, ये तो सबसेट बन रहा है power set of A union B का, लेकिन जो power set of A union B है वो कभी भी सबसेट नहीं होगा power set of A union power set of B का। ओके डियर, this statement, ठीक है। अब यही क्वेश्चन सेम आपको intersection में मिलेगा, intersection में यहां आप उसको समझ भी सकते हो इस एग्जांपल में, अगर आप union की जगह सिर्फ intersection निकालो, सारी चीजें करो जो हमने की हैं, intersection में हमेशा ये इक्वल आएंगे। ठीक है, जैसे क्वेश्चन मैं यहां बना देता हूं, power set of A intersection power set of B is equal to power set of A intersection power set of B, ये दोनों हमेशा इक्वल आएंगे and it is very important property. यह आपकी मिसलेनियस की एग्जाम्पल है, आप देखना ये दोनों इक्वल आएंगे तो इनको आप प्रूव कर सकते हो। इसके अंदर कोई एलिमेंट लो वो इसमें दिखाया जा सकता है, इसमें कोई एलिमेंट लो वो इसमें दिखाया जा सकता है। और इस एग्जाम्पल में यहाँ मैंने union की आप intersection करो तो ये जो आपने बनाओगे ना, ये जब आप इसका intersection निकालोगे और इसका intersection के power set बनाओगे, ये दोनों set आपस में इक्वल आ जाएंगे। आप करके इसको देखना पक्का, ठीक है। तो ये था क्वेश्चन नंबर 7, इसमें जस्टिफाई करना था ये ट्रू है या फॉल्स है, हमने बोला फॉल्स है और हमने उसको जस्टिफाई करके दिखा दिया। ये जस्टिफिकेशन लास्ट में विद एग्जाम्पल। चलिए next is question number 8।
Show that for any sets A and B, A equal to this and this equal to this. ये भी काफी इंटरेस्टिंग है। यहाँ पर जैसे इस set को इसके इक्वल दिखाना है तो वही बात है, लेफ्ट में कोई एलिमेंट लो, राइट में दिखा दो, यानी लेफ्ट को राइट का सबसेट बताओ, राइट को लेफ्ट का सबसेट बताओ, जो लॉज वगैरह में भी हमने किया वही सब करना है। तो यहाँ पर हम राइट हैंड साइड जो थोड़ी बड़ी है इसमें कोई एलिमेंट ले लेते हैं। तो मैंने लिखा यार x belongs to A intersection B union A minus B। ठीक है बेटा, ठीक है। अब धीरे धीरे इसको सिंप्लीफाई करते जाओ, यही x A में आएगा। वो कैसे, देखो हम सबसे पहले इस union को हटाएंगे तो यहाँ पर और लिखेंगे we can write, कोई प्रॉब्लम नहीं। फिर x belongs to A, इसमें लिखेंगे and x belongs to B, ये ऑपरेशंस की प्रॉपर्टीज है, ये हमें पता है। X belongs to A, यहाँ पर आ जाएगा x belongs to A and x does not belong to B। ठीक है, ये ध्यान देना, डिफरेंस का जो ऑपरेशन किया था उस टाइम पे ये सारा समझाया मैंने। X अगर a minus B में है यानी वो ओनली a में है, वो b में नहीं हो सकता, बस वही चीज़ हमने यहाँ पे लिखी है। अब आप यहाँ पे ध्यान दें, जैसे आपने डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ का प्रूफ किया था उस टाइम पे आप देखें, जैसे x belongs to A, x belongs to A आ रहा है ना, ये सेम, इसको आप you can take as a common, आप ऐसा बोल सकते हैं, कॉमन तो नहीं होता बट आप इसको एक ही बार लिखें, x belongs to A और जो एंड एंड डिस्ट्रीब्यूट हो रखा है दो बार, उसको एक बार यहाँ पे लिखें एंड, और बाकी वाले पार्ट को you can write x belongs to B और x does not belong to B। Got it? कुछ नहीं किया, x belongs to A, x belongs to A यहाँ लिख लिया, एंड एंड यहाँ आ गया, मतलब सेम डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ जैसा ही कर रहा हूं मैं, ठीक है। चलिए next, x belongs to A and, अब यहां पर हम ऐसा करेंगे, x belongs to B, ये तो ऐसा रखेंगे यहाँ, और इसको ऐसे बिलोंग्स कर दूं तो क्या चेंज आएगा, B complement. अब बताओ इस स्टेटमेंट का क्या मतलब है, इस स्टेटमेंट का क्या मतलब है कि x है वो B में है जहां फिर वो B complement में है। बिल्कुल भाई, जहां तो वो B में होगा जहां फिर B के कॉम्प्लीमेंट में होगा, किसी एक में वो होगा। ठीक है, थोड़ा सा एक स्टेप और बढ़ाते हैं और चीजें क्लियर करने के लिए। क्या मैं इसको अब ऐसे लिख सकता हूं, x belongs to universal set, या फिर यूनिवर्सल डायरेक्ट नहीं लिखता हूं, पहले union का डेफिनेशन लगाता हूं। देखो x belongs to B और x belongs to B complement, तो can you write x belongs to B union B complement? क्योंकि अगर आप ऐसा बोलते हो कि x belongs to A और x belongs to B, तो आप बोलते हो x belongs to A union B, तो यहां पर हो गया x belongs to B और x belongs to B complement, तो आप लिख सकते हैं ना x belongs to B union B complement. अब ये जो आपने यहां पर बना दिया है, अब आप सोचो यूनिवर्सल set हमने डिस्कस किया था, नॉट वगैरह हमने सीख लिया, तो अब आप इस चीज को कैसे बता सकते हो, इस चीज को x belongs to universal set, क्योंकि आप बता रहे हो जो x कहाँ बिलोंग कर रहा है, b और b complement के union में बिलोंग कर रहा है। तो भाई b और b complement का union क्या होता है, यूनिवर्सल set ही तो होता है, क्योंकि ये दोनों आपस में डिसजॉइंट sets होते हैं, तो जब इनको आप कंबाइन करते हो तो यूनिवर्सल set आपको मिलता है। ठीक है, तो आपने बोला x belongs to universal set। अब आप यहां से क्लेम करो कि x जो है वो A में है और वही x universal में भी है, कोई एलिमेंट A में है और वही एलिमेंट यूनिवर्सल में भी है। तो अगर मैं इसको ऐसे क्लेम कर लूं कि x belongs to A, तो इसमें क्या प्रॉब्लम है? सिर्फ ये लिख दो, इसको हटा दो, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। एब्जॉर्प्शन लॉ में भी मैंने आपको यही चीज़ आपको तब समझाई थी डिटेल में। तो x belongs to A and x belongs to universal, तो you can write x belongs to A, universal को आप हटा सकते हो, कोई दिक्कत नहीं, वो यूनिवर्सल में रहेगा, ठीक है बेटा, that's all. तो ये इसकी एक्सप्लेनेशन, ठीक है। अब आपने क्या करना है, अब आपने एलिमेंट लेना है A में, let it be y, जैसे ऊपर अभी किया, तो वो आपने यहाँ पर राइट साइड में दिखाना है। तो उसको आपने खुद करना है। पहला स्टेप ये आएगा, फिर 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 ये आएगा, ऐसे रिवर्स करते हुए y चला जाएगा यहाँ पे राइट हैंड साइड में। ओके डियर, तो फिलहाल इससे जो हमने कंक्लूड किया है कि जो हमारी राइट हैंड साइड जिसमें हमने एलिमेंट लिया A intersection B, A intersection B union A minus B, union A minus B is what? Subset of A, number one। अब नंबर टू कैसे बनाना है, वही रिवर्स करना है आपको। I hope इसके आगे आप कर सकते हैं। अब नेक्स्ट हमारा ये वाला पार्ट है, ये वाला पार्ट काफ़ी सिंपल है, काफ़ी सिंपल है, ये आपके लिए छोड़ रहा हूँ, हिंट मैं आपको दे देता हूँ। इसमें आपने x late कर लेना है, ठीक है बेटा। चलो मैं कर ही देता हूँ, अब मैंने लिख लिया। Let x belongs to A union B minus A, तो इसको धीरे धीरे आप सिंप्लीफाई करते जाओ, वो union में आ जाएगा। देखो x belongs to A, union को हटाओ और x belongs to B minus A, फिर b minus a का डेफिनेशन लगाओ। Sir x belongs to A और x belongs to B and x does not belong to A, ठीक है, ऐसे लिखना है। फिर उसके बाद sir x belongs to A और, अच्छा सर ये तो डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ बन गया, बिल्कुल, तो ऐसे लिखना है x belongs to A और x belongs to B, एक ग्रुप ये बन जाएगा। फिर और को डिस्ट्रीब्यूट कर रहे हो, और को डिस्ट्रीब्यूट कर रहे हो एंड पे, तो and x belongs to A और x does not belong to A, हो गया डियर, ठीक है। क्या किया, लेफ्ट साइड में कोई एलिमेंट लिया, union को ब्रेक किया, फिर डिफरेंस का डेफिनेशन लगाया, फिर ये जो x belongs to A है इन दोनों पे डिस्ट्रीब्यूट कर दिया विद और, ठीक है, बीच में एंड चलेगा। इसके बाद जो फर्स्ट वाला पार्ट है इसको you can write x belongs to A union B, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। एंड अब देखो यहाँ पे क्या सेंस बैठ रही है, कह रहा है x belongs to A और x belong to A complement. वापिस जैसे इसमें हमने किया, इसका डज not हटा दिया, यहाँ पर कॉम्प्लीमेंट हो जाएगा, ये हमें पता है। इसके बाद फिर x belongs to A union B and x belongs to A union A complement. फिर x belongs to A union B and अब A union A complement क्या होता है सर? Universal set. अब कोई एलिमेंट वो किसी set में है, चाहे वो union है कुछ भी है, कोई एलिमेंट वो A union B में है और वही एलिमेंट यूनिवर्सल set में भी है, तो अगर मैं सिर्फ इतना क्लेम कर लूँ कि x belongs to A union B तो इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। अगर वो एलिमेंट union में है तो वो यूनिवर्सल में तो हमेशा आएगा ही। ठीक है बेटा, that's all. तो इससे आप ये क्लेम कर सकते हैं कि जो आपकी लेफ्ट हैंड साइड है वो किसका सबसेट हो गई, राइट हैंड साइड का। तो ऐसे राइट साइड में आप एलिमेंट ले लो, इसको रिवर्स स्टेप्स लगा दो। ओके डियर, तो बच्चे इसको कर लेना, ठीक है, आपके लिए मैंने कर दिया, वैसे छोड़ रहा था, जाने दो उसको। अभी आ गया अभी ninth question, very interesting and very simple. अरे सर ये तो किया हुआ है, ये तो किया हुआ है, क्या है ये? देखो क्या है ये, एब्जॉर्प्शन लॉ। क्या है ये? एब्जॉर्प्शन लॉ है भाई। इसका प्रूफ हमने कर रखा है, De Morgan's distributed and absorption law, तीनों लॉज एक वीडियो लेक्चर में मिल जाएंगे आपको। उस वीडियो लेक्चर में इनके प्रूफ डिटेल में बता रखे हैं, डिटेल में, ठीक है। ये क्वेश्चन वही है बेसिकली नाइन्थ वाला, तो इसको आप वहीं से कर लेना। Now the next is question number 10th। It's a very simple question basically. अब इसमें हमें बोला है कि यार ये इक्वल है, यानी ए का intersection बी के साथ और ए का intersection सी के साथ दोनों इक्वल है, बोथ are equal, इनकी intersection आपस में इक्वल है, A B and A C they are equal with intersection. कह रहे हैं need not imply that B equal to C. कह रहा है अगर ये इक्वल है तो इसका ये मतलब नहीं है कि बी सी के इक्वल होगा, बी सी के इक्वल नहीं होगा, ये आपको प्रूव करना है। इसमें पहले मैं आपको एग्जाम्पल से समझाता हूँ। देखो आपने कोई ए set ले लिया, लाइक 5 7 9 10, कोई भी set ले लो। फिर आप दूसरा कोई बी set ले लो। इस तरह से set लेना है कि ए बी का जो intersection होगा और ए सी का जो intersection होगा वो सेम आना चाहिए। तो आप बी set कोई फ्रेम करो, फिर उसमें ए और बी का intersection भी आपको कोई निकालना है, जरूरी नहीं नल set कुछ नंबर आने देना, डिसजॉइंट मत ले लेना। Let I am taking 5 7 and 11 13, ठीक है। तो इसमें कौन आ गया, 5 आ गया, 7 आ गया, और कुछ तो नहीं आएगा। तो ए intersection बी मेरा 5 7 आ गया। अब मैंने जो सी set फ्रेम करना उसमें intersection मेरी 5 और 7 आनी चाहिए। इस कंडीशन के अकॉर्डिंग गिवन वाली कंडीशन को क्रिएट करते हैं, फिर ए बी को देखते हैं। अब देखो मैं यहाँ पे सी set कोई फ्रेम कर रहा हूँ, तो सी set में मेरे को 5 और 7 तो रखने ही पड़ेंगे, सी set में 5 7 रखने पड़ेंगे। अब अगर यहाँ पे मैं 10 रख दूँ, यहाँ पे 12 रख दूँ तो कोई प्रॉब्लम नहीं। तो मैंने क्या किया, सी set को फ्रेम कर दिया और फिर मैंने बोला यार ए intersection सी बता दो। तो जब आपने ए और सी का intersection निकाला, ये ए है और ये सी है, जब आपने इन दोनों का intersection निकाला, इसमें आपने 5 7 रख दिए, तो आपने देखा यार ए intersection बी और ए intersection सी दोनों सेम आ रहे हैं। देखो दोनों सेम कर दिए सेम। अब देखो क्या बी सी के इक्वल हो रहा है, क्या बी सी के इक्वल हो रहा है, चेक करना पड़ेगा। सर ये बी set और ये सी set क्या दोनों इक्वल है? नहीं भाई, इसमें वही एलिमेंट कॉमन रहेंगे जो उसमें आ रहे हैं।
ऐसा हो भी सकता है कि B और C equal हो जाए, ऐसा हो भी सकता है, लेकिन हमेशा ऐसा नहीं होता। यही आपको उसको दिखाना है, यही उसको दिखाना है। तो यहां पर आप बता सकते हैं कि here A intersection B is equal to A intersection C but B is not equal to C, यही आपको दिखाना है उसमें। I hope it is clear. तो आज के लिए इतने ही questions रखेंगे। टोटल हमने 5 questions कर लिए हैं, 5 पहले, टोटल 10 हो गए। 10 questions एकदम फेयर कर लो अपनी नोटबुक पे। अब इसके बचे हुए जो questions हैं नेक्स्ट लेक्चर में कंप्लीट हो जाएंगे। ठीक है बेटा, तब तक के लिए bye bye, thank you and God bless you.